हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है test iq में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे welded joint. ये machine design का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे पहले हमने रिवेट जॉइंट डिस्कस किए थे। यदि वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो उनको भी ज़रूर देख लेना। इस वीडियो में हम welded joint को डिटेल में डिस्कस करेंगे कि welded joint क्या होता है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, कितनी कैलकुलेशन है, कौन-कौन से टाइप हैं, हर एक चीज़ को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि welded joint होता क्या है। यदि मैं बात करूं welded joint की डेफिनेशन की, तो welded joint are permanent joint. क्या होते हैं? Permanent joint. These are obtain from fusion process. आप सभी ने वेल्डिंग तो देखी होगी, तो उसमें क्या होता है कि एक मेटल जो होती है उसके दो मेटल की रोड के बीच में हम जो है हमारी तीसरी मेटल को पोर करके और वहाँ पे हम जॉइंट बनाते हैं, तो उसको हम फ्यूजन प्रोसेस बोलते हैं। इसके एडवांटेज क्या है? इसके एडवांटेज है मैक्सिमम एफिशिएंसी, यानी कि welded joint की एफिशिएंसी काफ़ी हाई होती है। लीक प्रूफ जॉइंट, वेल्डिंग के अंदर लीकेज नहीं होता है। Less weight due to absence of strap plate. आपने फ्रेंड्स जो है पिछला वीडियो यदि देखा है तो आप सभी को पता है कि जो हमारा रिवेट जॉइंट होता है उसमें यदि हम बट जॉइंट की बात करें तो वहाँ पे हम एक स्ट्रैप प्लेट दोनों तरफ लगाते हैं और इस स्ट्रैप प्लेट पे हम क्या लगा देते हैं, रिवेट जॉइंट। तो ये जो स्ट्रैप प्लेट है इन दोनों तरफ लगेगा तो ये काफ़ी हैवी होता है, तो इससे इनका वेट बढ़ जाता है। तो welded joint में ऐसा कुछ होता नहीं है, इसलिए यहाँ पे जो है वेट कम होता है। प्रोडक्शन टाइम is less, क्योंकि यहाँ पे फटाफट से वेल्डिंग हो जाती है इसलिए प्रोडक्शन टाइम कम लगता है। फिर कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं, जैसे residual thermal stress are developed. इसका रीज़न क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारी मेटल होती है, जैसे मान लो ये आपकी मेटल है, दो प्लेट है, इनको हमने welded joint से यहाँ से जॉइंट कर दिया, तो यहाँ का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हाई होगा। लेकिन ये जो हमारी प्लेट है इसका टेम्परेचर तो नॉर्मल होगा, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर होगा। तो ये जो टेम्परेचर का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से क्या होता है कि रेजिडुअल स्ट्रेस, यानी कि उस फास्ट कूलिंग की वजह से इसके अंदर स्ट्रेस डेवलप्ड होते हैं। और स्किल्ड लेबर आर रिक्वायर्ड, क्योंकि वेल्डिंग जो है हर कोई कर नहीं सकता, इसलिए लेबर जो है वो स्किल चाहिए। Difficult to weld non ferrous metal, non ferrous metal होते हैं उनकी जो वेल्डिंग होती है थोड़ी मुश्किल होती है। एंड डिसिमिलर मेटल, यानी कि यदि हमारी दो प्लेट है, दोनों अलग अलग मेटल की हैं, तो वहाँ पे वेल्डिंग में दिक्कत आती है। ये तो ज़्यादा कोई डिसएडवांटेज है नहीं, नॉर्मल डिसएडवांटेज है। अब हम बात करते हैं types of welded joint. Welded joint कितने प्रकार के होते हैं? जनरली दो प्रकार के होते हैं, एक आपका fillet joint, दूसरा होता है बट जॉइंट। हमने जब रिवेट जॉइंट भी पढ़ा था तब भी वहाँ पे दो ही थे, एक lap joint और दूसरा बट जॉइंट। यहाँ पे लेप का एक दूसरा नाम है fillet joint.
ये आपको नाम याद रखना है। ज़्यादातर ये जो फिलेट लैप है, सॉरी फिलेट जो जॉइंट है, यही नाम आपको मिलेगा। दूसरा हो गया बट जॉइंट। फिलेट में क्या होता है, दो टाइप का होता है, एक तो सिंगल फिलेट, दूसरा डबल फिलेट। सिंगल फिलेट में क्या होता है कि हम मेटल को एक तरफ ही जो है हमारी वेल्डिंग करते हैं और डबल में हम दोनों तरफ वेल्डिंग कर देते हैं, तो ये डबल welded joint हो जाएगा। और बट जॉइंट में क्या होता है कि हम प्लेट को पैरेलल रखते हैं और यहाँ से हम वेल्डिंग कर देते हैं। इसमें जो है थिकनेस पे डिपेंड करता है। जैसे प्लेट की थिकनेस यदि सिक्स एम एम से कम है तो हम इसको पैरेलल रख के और ये यहाँ पे नॉर्मल वेल्डिंग कर देंगे। यदि सिक्स एम एम से ट्वेंटी एम एम तक है तो हम क्या करते हैं कि जैसे आपकी ये हो गई प्लेट एक तरफ, दूसरी प्लेट ऐसे हो गई, ठीक है, तो हम यहाँ पे जो है हमारा वेल्डिंग कर देते हैं एक तरफ से। और यदि ये यू शेप भी बना सकते हैं, यहाँ पे क्या है वी शेप बन रही है। और यदि ट्वेंटी एम एम से ज़्यादा है तो ये बीच में जो है वेल्डिंग करते नहीं है, दोनों तरफ कर देते हैं ऐसे, या फिर हम इस टाइप से कर देते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आया होगा कि यहाँ पे welded joint जो है दो टाइप के होते हैं जनरली, फिलेट एंड बट। अब हम डिस्कस करते हैं कि रीइंफोर्समेंट क्या होता है। Reinforcement of welded joint, ये जो आपको पूरा पोर्शन दिख रहा है इसे हम बोलते हैं रीइंफोर्समेंट। जब हम वेल्डिंग करते हैं तो यहाँ तक तो वेल्डिंग हो जाती है, लेकिन कुछ जो है मटेरियल जो है इसके ऊपर आ जाता है, तो इसे हम बोलते हैं रीइंफोर्समेंट। तो ये होगा, होगा जैसे ही हम वेल्डिंग करेंगे तो ये बिफोर सर्विस यानी ऐसा बनेगा। इसकी यदि टोटल हाइट एच है और थिकनेस यदि प्लेट की टी है तो टी प्लस एच आर है, एच आर क्या हो, हो जाएगी रीइंफोर्स की हाइट। और जब हम ग्राइंडिंग करेंगे तो ये ऊपर का पोर्शन हट जाएगा और थिकनेस हमारी टी के बराबर ही हो जाएगी। यदि आपको किसी एग्जाम में ऑब्जेक्टिव तौर पे पूछेंगे तो कि रीइंफोर्समेंट क्या होता है, व्हाट इज़ रीइंफोर्समेंट, तो वहाँ पे देख लेंगे जहाँ पे वेल्डिंग होती है वो पोर्शन होता है आपके रीइंफोर्समेंट। फॉर डिफरेंट थिकनेस, यदि हमारी जो है थिकनेस अलग अलग हो तो हम क्या करेंगे, जैसे आपकी एक प्लेट है जिसकी थिकनेस टी वन है, दूसरी प्लेट जो है उसकी थिकनेस टी टू है, तो हम इसमें कौन सा टी लेंगे, यानी कि यदि मैं बात करूं, यदि हम लोड निकालेंगे तो वहाँ पे एरिया आएगा, तो एरिया के अंदर थिकनेस आएगी। जब थिकनेस आएगी तो वहाँ पे हम टी की वैल्यू कौन सी लेंगे, तो हम लेंगे minimum of T one and T two, यानी कि T one and T two में जो मिनिमम होगा उसी को लेंगे। और यहाँ पे एक और दे रखा है आपको, जिसकी यदि हमारी टी जो है थिकनेस ट्वेंटी एम एम से ज़्यादा होती है, अभी हमने डिस्कस किया था, तो हम ऐसे वेल्डिंग करेंगे। तो इसमें हम टी कैसे निकालेंगे, यानी कि ये जो है आपकी प्लेट की थिकनेस टी दे रखी है, लेकिन हम टी का मतलब क्या है, हम कैलकुलेशन में टी क्या लेंगे, कि हमारी वेल्डिंग थिकनेस क्या होगी। टी डब्ल्यू मान लेते हैं कि वेल्डिंग थिकनेस। तो ये जो आपका यहाँ पे एच वन हाइट का जो है reinforcement और यहाँ पे एच टू है, तो ये हो जाएगी यहाँ पे वेल्डिंग, या फिर हम कह सकते हैं कि टोटल टी है उसमें से हम ये डेल्टा निकाल देंगे। ये जो है बीच का जो पोर्शन है इसे हम डेल्टा बोलते हैं, तो यहाँ से हमारी थिकनेस आएगी। क्योंकि आपको पता है इंड्यूस्ड स्ट्रेस क्या होता है, induced stress load upon area. तो यहाँ पे यदि लोड पी लग रहा है अपॉन एरिया क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ वेल्डेड। तो एरिया ऑफ वेल्डेड क्या होगा, P upon L into T. अब ये जो टी है यहाँ पे जैसे ये मिनिमम टी है और यहाँ पे या तो ये पोर्शन ले लो या ये ले लो H one plus H two. तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से हम क्या नो लोड निकाल देंगे। यदि मैं बात करूँ Fillet Weld के टाइप की, तो Fillet Weld तीन प्रकार के होते हैं, पैरेलल फिलेट, ट्रांसवर्स फिलेट और आपका कंपाउंड फिलेट। पैरेलल फिलेट में क्या होता है कि जब हम लोड लगाते हैं, जैसे हमने ये लोड पी लगाया, दोनों तरफ लगेगा लोड, तो, तो वेल्डिंग जो है हमारी इस लोड की डायरेक्शन में ही होगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो वेल्डिंग है इसके डायरेक्शन में ही हो रही है, तो इसे हम पैरेलल फिलेट कहेंगे। और हमारा लोड लग रहा है उसके परपेंडिकुलर यदि हम वेल्डिंग करते हैं तो ये आपका हो जाएगा ट्रांसवर्स फिलेट, और कंप्लीट कर देते हैं, यानी कि पैरेलल और ट्रांसवर्स दोनों को मिक्स कर देते हैं, तो उसे हम कंपाउंड फिलेट कहेंगे। तो ये आपका क्या हो गया, कंपाउंड फिलेट। अब हम बात करते हैं strength of Fillet Weld. ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहीं से हमारी कैलकुलेशन स्टार्ट होती है। तो स्ट्रेंथ निकालने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि थ्रोट एरिया किसे कहते हैं। The area in the weldment at which maximum shear stress induced under loading. जहाँ पे मैक्सिमम शियर स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं थ्रोट एरिया। अब हम बात करते हैं इसके कैलकुलेशन की। तो यदि मैं बात करूं इंड्यूस्ड स्ट्रेस की, इंड्यूस्ड स्ट्रेस अभी हमने क्या निकाला, लोड अपॉन एरिया। एरिया कौन सा होगा, थ्रोट का। क्यों नहीं थ्रोट का लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है शियर स्ट्रेस मैक्सिमम है, तो P upon H into L. यहाँ पे ये आपकी एल हो गई और ये आपकी थिकनेस टी हो गई। अब हम सभी को पता है कि यदि हमको सेफ design करनी है तो ये जो हमारा इंड्यूस्ड स्ट्रेस है, इंड्यूस्ड स्ट्रेस यानी कि जो एक्चुअल स्ट्रेस जनरेट हो रहा है किसके अंदर, हमारे वेल्डमेंट के अंदर, वो परमिसिबल स्ट्रेस है कम होना चाहिए, तभी हमारी design क्या होगी, सेफ होगी। ये परमिसिबल क्या है, ये हमने design करते टाइम हमको फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके मानना है कि इतने से ज़्यादा तो हमारा इंड्यूस्ड स्ट्रेस जाना नहीं चाहिए एक्चुअल कंडीशन में। अब हम देखते हैं यहाँ पे कि हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे। यदि मैं बात करूं इस एरिया की, यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं ए बी सी ट्राइंगल में, तो यदि मैं इस ए बी सी ट्राइंगल की बात करूँ, यहाँ पे बना देता हूँ मैं, अच्छे से बना देता हूँ। ये आपका ट्राइंगल बन गया A B C, A B और सी। इस ए बी सी ट्राइंगल में एक हमने यहाँ पे पॉइंट ले लिया ई, और ये जो है इसके पैरेलल ले लिया मैंने डी ई, और यहाँ से मैंने एक परपेंडिकुलर डाला जो <clears throat> जिसे हम एच कहेंगे थीटा एंगल पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस डायग्राम बता देता हूँ आपको कि ये एच है आपका, ठीक है, और ये जो है यहाँ से मैंने एक पैरेलल डाला ई और ये आपका डी। समझ में आ गया होगा आपको, यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं। अब ये भी टी है और ये भी टी है, इसका मतलब ये जो एंगल है हमारा ये कितना होगा, ये एंगल होगा आपके 45। तो ये आपका 45 है तो ये भी 45 होगा। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा जगह कम है इसलिए मैं थोड़ा सा इस डायग्राम को छोटा कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, बी सी बराबर क्या हो जाएगा, बी ई प्लस ई सी। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो ये बी सी क्या है, ये बी सी हमारा टी है, और बी ई, बी ई क्या है, ये एच है, इसका कोस कंपोनेंट ही यहाँ पे आएगा, तो ये आपका एच कोस थीटा हो जाएगा, कोस थीटा। ये जो ई सी है, ये एंगल यदि हमारा 45 है ना, तो ई सी बराबर क्या हो जाएगा, ई सी बराबर डी ई हो जाएगा। तो ये दोनों बराबर है, तो हम यहाँ पे ये एच का जो साइन कंपोनेंट है वही यहीं पे आएगा, जो डी ई है ये एच का साइन कंपोनेंट यानी कि एच साइन थीटा। तो यहाँ से हमारा पास एच आ जाएगा, एच कितना आ जाएगा, T upon sine theta plus cos theta. तो यानी कि मैं यहाँ पे हमारा जो इंड्यूस्ड स्ट्रेस है उसका फॉर्मूला क्या लिख सकता हूँ मैं, induced stress load upon area, area की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एच इंटू एल, एच की जगह T upon T upon sine theta plus cos theta, ये तो हो गया आपका, और इंटू क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। तो ये आपका इंड्यूस्ड स्ट्रेस आ गया। अब हम डिस्कस करेंगे कि यदि हमारा लोड जो है ट्रांसवर्स डायरेक्शन में है और यदि हमारा पैरेलल डायरेक्शन में है तो दोनों में क्या फ़र्क आता है। तो यदि फ्रेंड्स हमारा लोड जो है इस अप डायरेक्शन में है, ये इसमें ये पी लोड लग रहा है, तो ये जो डायरेक्शन हो गई कौन सी हो गई, ट्रांसवर्स डायरेक्शन। तो यदि हमारा लोड ट्रांसवर्स डायरेक्शन में लग रहा है तो आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना। अभी मैंने आपको देखा था, बताया था कि ये जो एच होता है यहाँ से थीटा एंगल होता है, तो ये जो लोड है ये हमारा इस जो ये जो थ्रोट एरिया है इसी के अकॉर्डिंग लगना चाहिए। तो इसका जो हम कंपोनेंट लेंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है कि ये हमारा जो है ये थीटा एंगल है, और तो यहाँ पे देखिए ये जो आपका P है इस डायरेक्शन में है, ठीक है। यहाँ पे देखिए यदि ये थीटा है तो ये भी आपका थीटा हो जाएगा, तो इस P का जो ये कंपोनेंट है ये P cos theta हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा इस डायरेक्शन में P sin theta. तो हमको यही कंपोनेंट चाहिए क्योंकि हमारा जो वेल्डेड पोर्शन है उसके पैरेलल लोड क्या लग रहा है। तो जो हमारा इंड्यूस्ड फोर्स है, तो इंड्यूस्ड क्या हो जाएगा, लोड अपॉन एरिया। तो लोड जो है वो P ना होके P sin theta हो जाएगा अपॉन जो एरिया था वो हमने क्या निकाला था, T upon sine theta plus cos theta into L। इसको हम क्या लिख सकते हैं, P sine theta sine theta plus cos theta, ये ऊपर आ जाएगा अपॉन T into L। ये हमारे पास इंड्यूस्ड फोर्स आ गया। अब यदि हमको थीटा की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, यानी कि ऐसा थीटा जहाँ पे स्ट्रेस जो है मैक्सिमम इंड्यूस्ड हो, तो हमको क्या करना पड़ेगा, जो हमारा तो इंड्यूस्ड है इसका हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे किसके रेस्पेक्ट में, थीटा के रेस्पेक्ट में, और ज़ीरो करेंगे तब हमारे थीटा की कुछ वैल्यू आएगी। ये वैल्यू कितनी आती है आपको डायरेक्ट याद रखनी है, 67.5 डिग्री। यहाँ पे जो हमारा, यदि हम थीटा की वैल्यू यहाँ पे वापस पुट करते हैं तो जो है आपका मैक्सिमम स्ट्रेस इंड्यूस्ड आएगा, इंड्यूस्ड यानी कि प्रोड्यूस होगा अंदर, ठीक है, किसके अंदर, ट्रांसवर्स फिलेट के अंदर। अब हम देखते हैं कि जब हमारा लोड जो है वो पैरेलल डायरेक्शन में हो तब थीटा की वैल्यू कितनी आती है। तो यदि वो आपको समझ में आ गया तो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा लोड है वो इस डायरेक्शन में लगेगा, ये आपका P। तो ये जो हमारा weld पोर्शन है इसी के पैरेलल लग रहा है लोड, तो हमारा लोड डायरेक्ट जो है P ही हो जाएगा। तो हमारा इंड्यूस्ड जो है स्ट्रेस कितना आ जाएगा, लोड P आएगा अपॉन बाकी पोर्शन सेम ही रहेगा, T upon sine theta plus cos theta into L। और इसको हम लिख सकते हैं, ऊपर लेके जाएंगे तो sine theta plus cos theta आ जाएगा। और ये कुल मिला के हमारा फाइनल जो है फॉर्मूला यही है। और मैक्सिमम के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा थीटा के रेस्पेक्ट में, और ज़ीरो करेंगे तो हाँ यहाँ पे हमारे पास थीटा की वैल्यू आ जाएगी 45 डिग्री।
यानी कि थीटा की जो 45 वैल्यू है वहाँ पे पैरेलल फिलेट में मैक्सिमम स्ट्रेस इंड्यूस होगा। अब हम देखते हैं कि जो हमारा एरिया आता है वो ट्रांसवर्स फिलेट में ज़्यादा आता है या फिर पैरेलल फिलेट में, क्योंकि उसी के हिसाब से हम स्ट्रेंथ देखेंगे। तो हमारे पास एरिया जो है, यदि मैं बात करूं area of, uh, transverse fillet weld, ठीक है, ट्रांसवर्स Fillet Weld में हमारा एरिया क्या आया था, एच इंटू एल, और ट्रांसवर्स Fillet Weld यहाँ पे एच की जगह क्या लिख दूंगा मैं, टी अपॉन साइन। अब साइन की वैल्यू, थीटा की वैल्यू कितनी आई थी, 67.5 प्लस कोस 67.5। यदि ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट करते हैं तो ट्रांसवर्स Fillet Weld का जो हमारे पास एरिया आता है वो आता है 0.765 इंटू टी इंटू एल। ये हमारे पास फाइनल जो है हमारे पास एरिया आता है, ठीक है, ये आपके पास एरिया आ गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं पैरेलल की, तो ध्यान से आपको देखना है area of parallel fillet weld, ये भी एच इंटू एल ही है, और एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, T into L upon sine theta, लेकिन थीटा की वैल्यू यहाँ पे डिफरेंट है, कितनी है, थीटा की वैल्यू है 45 प्लस कोस 45। तो यहाँ से हमारे पास area of parallel fillet weld कितना आ जाएगा, zero point zero seven, sorry zero point seven zero seven T into L, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब आपको पता है कि जो स्ट्रेस जनरेट होता है वो क्या होता है, लोड अपॉन एरिया। इसका मतलब क्या है, जिसका एरिया ज़्यादा होगा उसका स्ट्रेस कम जनरेट होगा। तो यहाँ पे आपको वैल्यू कौन सी ज़्यादा दिख रही है, ये ज़्यादा है या फिर ये ज़्यादा है। तो कुल मिला के हमारे पास area of transverse fillet weld is greater than area of parallel fillet weld. तो जो हमारे पास एरिया ज़्यादा है उसका स्ट्रेस कम जनरेट होगा, यानी कि stress induced in transverse fillet weld is less than stress generate in parallel fillet weld. तो कुल मिला के हमारे पास स्ट्रेस जो है वो जनरेट हो रहा है पैरेलल Fillet Weld में ज़्यादा, और जो स्ट्रेस ज़्यादा जनरेट होता है जिसमें, उसी को हम क्या ले लेंगे, design पॉइंट, क्योंकि इसमें ट्रांसवर्स Fillet Weld में हमारे पास एरिया ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, स्ट्रेस कम जनरेट हो रहा है। स्ट्रेस यदि कम जनरेट होता है तो ये फेल होगा नहीं, उससे पहले ये हमारा पैरेलल वाला फेल हो जाएगा। तो हम design पॉइंट किसको रखेंगे, पैरेलल Fillet Weld को। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो यदि मैं design पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूं तो जो हमारा स्ट्रेस है stress transverse fillet weld या फिर मैं पैरेलल Fillet Weld दोनों की बात करूं तो वो किससे कम होना चाहिए, परमिसिबल से। तो यदि मैं परमिसिबल से बात करूं तो ये क्या हो जाएगा, load upon area of transverse fillet weld less than permissible. कुल मिला के हमारे पास जो है लोड कम होना चाहिए किससे, area of transverse fillet weld. तो area of transverse fillet weld कितना है, zero point seven six five T into L into tau permissible. कुल मिला के ये लोड से कम होना चाहिए। तो यहाँ पे ये वैल्यू आ रही है, तो यहाँ पे हमारा जो लोड है वो जो है वो हम पैरेलल में ले लेंगे, क्योंकि पैरेलल में ये वैल्यू जो है कम आ रही है। तो design पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि जो पैरेलल में आ रहा है कौन सा एरिया, ये एरिया, यही हमको कैलकुलेशन में काम में लेना है, क्योंकि ये एरिया कम है, एरिया कम है तो हमारा स्ट्रेस जो है ज़्यादा जनरेट होगा, और स्ट्रेस ज़्यादा जनरेट होगा इसका मतलब ये पहले फेल होगा। तो design पॉइंट जो है वो पैरेलल वाला लेंगे। तो यदि हम बात करें कंपाउंड Fillet Weld की, तो कंपाउंड Fillet Weld में हम क्या करेंगे, यदि हमारी लेंथ ये एल है, ये भी एल है और ये भी एल है, तो हम क्या करेंगे, हमारा जो लोड है परमिसिबल, ठीक है, यदि हम ट्रांसवर्स Fillet Weld की बात करें तो वो भी हम क्या लेंगे, zero point seven zero seven T into L into tau permissible. और यदि मैं बात करूं load permissible in parallel fillet weld, वो भी हम क्या लेंगे, zero point seven zero seven T into L into tau permissible. तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये चीज़ समझ में आया होगा कि हम ये सेम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यदि हमारा जो ट्रांसवर्स Fillet Weld है उसमें स्ट्रेस जो है वो इस वैल्यू से कम जनरेट हो रहा है, तो इससे कम जनरेट हो रहा है, इसका मतलब यदि इसमें फेल नहीं हो रहा तो उसमें अपने आप फेल नहीं होगा। तो हम कैलकुलेशन में सेम ही लेते हैं, उससे हमारी design जो है सेफ होती है, क्योंकि ये जो पैरेलल Fillet Weld है इसमें स्ट्रेस जो है वो ज़्यादा जनरेट होता है। ये चीज़ मैं थोड़ा बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। तो कैलकुलेशन में आपको एक ही चीज़ याद रखनी है। तो यहाँ पे हमारा जो है थ्योरी पोर्शन कंप्लीट हो जाता है। यदि फ्रेंड्स ये चीज़ आपको समझ में नहीं आई है तो यहाँ पे मैं एक आपको बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन करवा देता हूँ कंपाउंड Fillet Weld का, तो वहाँ से आपको ये चीज़ सारी क्लियर हो जाएगी। देखिए हम एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है जिसमें आपको लोड दे रखा है। लोड कितना है, 180 किलो न्यूटन, और ये जो है आपका एक कंपाउंड Fillet Weld है जिसमें आपको एल पी की वैल्यू पूछी गई है, length of parallel fillet weld, ठीक है। लेकिन आपको ट्रांसवर्स Fillet Weld की वैल्यू आपको 100 एम एम दे रखी है, और आपको क्या दे रखा है, the allowable shear load per M M of the weld is 400 newton per M M, find the length of parallel fillet weld for each. यानी कुल मिला के आपको एल पी निकालना है।
तो यहाँ पे आपको ये चीज़ ध्यान से देखना होगा। यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान से नोटिस करोगे तो यहाँ पे the allowable shear load per M M of the weld ये आपको दे रखा है। इसका मतलब क्या है, जो हमारा शियर स्ट्रेस है वो पर एम एम में आपको दे रखा है। तो हमारे पास जो है पी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 180 किलो न्यूटन। किलो न्यूटन को हम न्यूटन बदलेंगे टेन टू द पावर थ्री, तो पी इज़ लेस देन क्या होता है, वो होता है आपका एच इंटू एल। उसके बाद में एच को हम टी में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन एच इंटू एल होता है। तो यहाँ पे जो है शियर स्ट्रेस जो है वो तो पर एच दे रखा है, यानी कि पर एम एम में दे रखा है। तो हम डायरेक्ट जो वैल्यू है वो पुट कर देंगे कितनी, 400 इंटू यहाँ पे सिर्फ लेंथ आपको मल्टीप्लाई करनी है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो है पर एम एम में है, तो हम इसको एम एम से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, टू एल पी प्लस जो है आपकी एल टी हो जाएगी। और एल टी की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, वो दे रखी है आपको 100। तो हम डायरेक्ट पुट कर देते हैं। यहाँ से आपके पास अपने आप एल पी की वैल्यू आ जाएगी। एल पी की वैल्यू कैसे आएगी, तो यदि आप इसको डिवाइड करते हो तो ये आपका जो है टू जीरो से कैंसिल हो गया और 4 को डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 4 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपके 1800, इसका 1/4 करेंगे तो कितना हो जाएगा 450, बराबर कितना है two L P plus hundred, यानी कि टू एल पी बराबर कितना है 350, और यहाँ पे एल पी की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 175। लेकिन ये बराबर नहीं है, थोड़ा ज़्यादा है एल पी, तो L P is greater than equal to one seventy five M M. यहाँ पे वो फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमको जो अलोएबल शियर लोड है वो पर एम एम में दे रखा है, इसलिए हम जो है सिर्फ हमको लेंथ से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे हमारे पास एल पी की वैल्यू आ गई। तो मुझे उम्मीद है कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये टॉपिक समझ में आया होगा। ये टॉपिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टाइप का था, लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा जितना कोशिश हुई उतना सिंपल बनाने की कोशिश की है, बहुत ही बेसिक तरीके से समझाया है। तो फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो पसंद आया ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन जो है ये तो आपको ज़रूर दबाना है, ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और फ्रेंड्स कोई भी क्वारी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।